नमस्कार दोस्तों आप लोग को मैं बता दूं इसका मतलब क्या होता है और जो लोग नए आदमी है वोग वीडियो को सेयर करें और चैनल को सस्क्राइब जरू करें अप्लिकेशन हैज बिन कलेक्टेट कैम्प इसका मतलब यही है आपका जो भी फाइल है समिट हो चुका है आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा डेट देख रहे हैं 2222 का है यह एकदम करेंट वीडियो है पुराना नहीं है एकदम बिल्कुल नया है मैं जिन जानकारी आपको दूगा अगर कुछ जानकारी से छूट जाती है तो आप हमेरे कोड़ेंट वोक्स में लिख सेते हैं मैं पूरा आपको हेल्प करने की कोशिश करूंगा अपलिकेशन हैजमें क्लेक्टेट कैम्प का मतलब यही है कि आपका जो भी है फाइल है जितना जो हुए है सब collect हो चुका है मतलब जमा हो चुका है और आगे पासपोर्ट से बाके अंदर में भेज दिया गया है और इसके summit होते ही 10 से या 12 दिन के अंदर मिनमा 20 दिन के अंदर 20 दिन के अंदर आपको police verification करना पड़ेगा 20 दिन के अंदर police verification आ जाना चाहिए अगर नहीं आता है तो आप post office में पता करें या पासपोर्ट से बाके अंदर में पता करें जहां आपने किया था कि वीज दिन के अंदर क्यों नहीं आया police बर्दी के सब मतलब जितना भी इसका मतलब यह application has been collected का मतलब कि आपका जितना भी था सब पेपर अधार कार्ड पेंड कार्ड ड्राइविं लैसेंस मैट्रिक का सर्टिफिकेट बर्ड सर्टिफिकेट जो भी था सब किलियर है और कोई भी आपको पेपर में कोई त्रूटी नहीं है आपका एक मतलब कि save कर लिया गया है आपको एक generate code मिलेगा जहां मैं share का option दिया ह प्रस्नली है इसलिए यह पास्पोर्ट का जितना भी समान है share नहीं करना चाहिए और पुलिस फेरिकेशन की बात कर लें पुलिस फेरिकेशन आपको 20 दिन के अंदर आएगा और नहीं आता है तो आप पुलिस थाने में SP office में पता कर सकते हैं नहीं तो आपको जैदा समय भ आपका अवेदन पास्पोर्ट सेवा के अंदर में ले लिया गया है मतलब बस और कुछ जानकारी नहीं है और यूटूब पे जैदा लंबा वीडियो बनाके समय नहीं नश्ट करूंगा मैं छोटा वीडियो बनाके मैं सब को सर जाना चाहता हूं और अंदर विश्वास हो तो मेरा वीडियो लाइक करे चैनल को सस्क्राइब करे और मैं यही कहूंगा और अप्लिकेशन के बारे में ट्रैक भी कर सकते हैं धन्यवाद जैन जैव भारत